दोस्तो जिन लोगों का उमर 50 प्लस हो चुके है यानि वे लोग जो अपना बुढ़ापे के तरफ बढ़ रहे है तो ऐसे लोगों में देखा गया है कि सेक्सुल प्रॉब्लम्स काफी जादा होती है तो आज इस वीडियो में हम लोग ये डिसकस करेंगे कि बढ़ता हुआ उमर के कारण जिन लोगों में सेक्सुल प्रॉब्लम्स होती है वे लोग कौन सी होमेपतिक मेडिसिन का सेवन करके बड़ी असानी से फिर से अपना सेक्सुल लाइफ को फिर से स्टार्ट कर सकते हैं द आप लोग जल्द से जल्द इस चैनल को सस्क्राइब करें और बगल में जो बैल आइकन है उसको भी दबाना ना भूले दोस्तों पूरूसों में होने वाली यौन समस्या के पीछे बहुत सारी कारण हो सकता है लेकिन बढ़ता हुआ उमर भी एक कारण है उसमें हमारे पास treatment कराने के लिए ऐसे बहुत सारे online और offline पेसेंट आते है जिनका उमर 50 साल हो चुका है 55 साल हो चुका है 60 साल हो चुका है और जिन लोगों में कोई सारीरिक समस्या नहीं है ना तो उनको कोई diabetes है ना तो उनको cholesterol है ना तो उनको कोई heart की समस्या है ना तो उनका blood pressure है सिर्ष एक प्रॉब्लेम उनके अंदर होता है वही यौन समस्या लिंग में पूरा कड़कपन नहीं आ पाता है यह timing की प्रॉब्लेम उनका अंदर देखने को मिलता है यह फिल लो लिबिडो उनका अंदर हो जाता है बट फिर भी हम लोग उनका रिपोर्ट्स निकालते है और रिपोर से हो रहा है तो ऐसे लोग जो की फिजिकल और मेंटल तोर पे पूरी तरह फिट है जिनका अंदर कोई सारी डिक समस्या नहीं है सिर्फ बढ़ता हुआ उमर के कारण जिनका अंदर सेक्स्वल प्रॉब्लेम हो जाती है तो ऐसे लोगों में हम लोग वे कौन सी दो होमोपति मेडिसिन खिला सकते है जिन मेडिसिन का इस्तमाज से इस तरह का प्रॉब्लेम यह जो बढ़ता हुआ उमर के कारण जो यौन समस्या हो रही है इससे पेसेंट पूरी तरह निजात पा जाए तो जो पहला दवा का नाम मेरा जहम में आता है वो है बराइटा कार्प दोस्तो बराइटा कार्प को होमोपैथी में बुढ़ा पे का मेडिसिन माना जाता है यानि बुढ़ा पे की 70 से 80 पतिसद रोगों में ये मेडिसिन काम में आती है सर से पाव तैक कोई भी डिजिस क्यों न हो ये मेडिसिन के बार में हम लोग सोच सकते है और इस दवा का असर एक बूंद आप ले लीजिए दोस्तों अगला यह सबसे बढ़िया दवा है 50 प्लस लोगों के लिए वह है लाइको पोडियम दोस्तों लाइको पोडियम का उपर मेरा इस चैनल का उपर दो दो लेक्चर अपलोडेड है आप लोग उस वीडियो को भी जरूर देखे और या कॉंबिनेशन यह बैठता है और लाइको पोडियम को भी आप 30 पोटेंसी में लेकर आईए और उसका एक बूंद दो फैर को और एक बूंद रात को आप लिजिए डायरेक्ट आप एक एक बूंद अपना जीब पर डाल सकते है या फिर आपको अगर डायरेक्ट लेने म आपको इस्तमाल करना है हर दिन जैसे करके मैंने आपको बताया ऐसे ही करके आपको इस्तमाल करना है और जैसे ही इन मेडिसेंस को लेते हुए दो से तीन हपते हो जाते है आप अपना अंदर बहुत सारी चेंजेस देख पाएंगे आपका जनननंग में बहुत सारे चेंजे जो आप देख पाएंगे वह आपका आंदर लिबिडो बढ़ गया है यानि sex के पती जो इच्छा है जो इच्छा की कमी हो चुकी थी वो जो है फिर से ठीक हो चुका है वो जो आपको opposite sex के पती फिर से इच्छा आपको होना start हो चुका है ये आप पहले देख पाएंगे इसके medicine आप लेना start करेंगे आपको दिखना start हो जाएगा तो दोस्तो 50 प्लस लोगों के लिए ये दो top homeopathic medicine है जिनका नाम हमने आपको आज इस वीडियो में बताया है और लेने का तरीका भी हमने आपको बताया है और अगर इस topic के regarding आपको मुझे से और को जान करें चाहिए तो फिर आप इस वीडियो के comment box में comment करिए उसका reply आपको वहीं पर दे दिया जाएगा इसके इलावा दोस्तो इस चैनल का उपर आपको एक case नाम का playlist आपको देखने को मिलेंगे उस playlist का अंदर धेरो वीडियोस आपको देखने क आये थे और आप वो हमारे पास एक proper consultation लेकर treatment कराने के बाद अपने आपको कितना अच्छा फिल कर रहे है कितना बेटर फिल कर रहे है यह आप उन वीडियोस में देख पाएंगे और मेरा इन वीडियोस को बनाने का मकसद सिर्फ एक ही है कि आप लोगों का अंदर होमयोपै अधिमे वेलेबल है विदाउट एनी साइड अफेक्ट यह दिखाने के लिए आप लोगों का अंदर होमयोपैथी को लेकर एक ट्रस्ट बिल्ड करवाने के लिए मैं इस तरह का वीडियोस आप लोगों के सामने लाते रहता हूं तो दोस्तों मैं इस वीडियो को ही पेंड करता हूं so thank you very much and have a good day